नमस्कार फ्रेंड्स, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह है एलजी कंपनी का सीआरटी टेलीविज़न है और दोस्तों यह है अल्ट्रा स्लिम टीवी है। इस पर फॉल्ट क्या है, जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर से आपको करीब दो इंच स्क्रीन पर पतली पतली रिट्रेस लाइन जो है दिखाई दे रही है। तो आज दोस्तों मैं एलजी के इस अल्ट्रा स्लिम टेलीविज़न पर आने वाले इसी फॉल्ट के बारे में आपको बताऊंगा कि इस फॉल्ट को दोस्तों हम कैसे दूर करेंगे। और इस प्रकार का फॉल्ट आपको चाहे किसी भी कंपनी का सीआरटी टेलीविज़न हो, चाहे वह अल्ट्रा स्लिम हो या कि फिर नॉर्मल टीवी हो, तो आपको यदि यह फॉल्ट मिलता है तो आप उसे भी ठीक कर पाएंगे। दोस्तों यह जो टेलीविज़न पर आप फॉल्ट देख रहे हैं, यह फॉल्ट वर्टिकल सेक्शन में ख़राबी के कारण आता है। तो दोस्तों इस फॉल्ट को दूर करने के लिए यह देख सकते हैं कि यह जो वर्टिकल आईसी लगा हुआ है और इसके पास एक कैपेसिटर लगा हुआ होता है हंड्रेड एम एफ पचास वोल्ट या फिर तिरसठ वोल्ट या फिर पैंतीस या चालीस वोल्ट का होता है। तो इसे दोस्तों मैं निकालूंगा और यह जो कैपेसिटर है तो मामूली सा वीक हो जाता है, लेकिन आपको यह देखने पर ऐसा नहीं लगेगा कि यह ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों आपको यह जो कैपेसिटर है हंड्रेड एम एफ पचास वोल्ट या फिर तिरसठ वोल्ट का भी लगा होता है या फिर हंड्रेड एम एफ पैंतीस वोल्ट का भी लगा होता है। तो इसे दोस्तों आपको न्यू लगा देना है। और यह मेरे पास कुछ कैपेसिटर हैं हंड्रेड एम एफ पचास वोल्ट वाले, तो मैं इसे न्यू लगा दूंगा। यदि आपको इस वैल्यू का सेम कैपेसिटर मार्केट में नहीं मिल पाता है, आपके पास नहीं मिल पाता है, तो आप हंड्रेड म्यू एफ तिरसठ वोल्ट का भी लगा सकते हैं और हंड्रेड म्यू एफ चालीस वोल्ट का भी लगा सकते हैं। और दोस्तों आपका जो टेलीविज़न है चाहे वह किसी भी कंपनी का हो, तो अधिकतर यह जो ख़राबी है इसी कैपेसिटर के वीक होने के कारण आपको मिलेगा। तो कंपनी चाहे कोई भी हो, यदि इस प्रकार का फॉल्ट आता है तो सबसे पहले आपको यह कैपेसिटर जो है बदल कर देखना है और आप देखेंगे कि आपका जो प्रॉब्लम है तो वह हंड्रेड परसेंट जो है सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि इस प्रकार का फॉल्ट अक्सर वर्टिकल सेक्शन में इस कैपेसिटर के वीक होने के कारण ही आता है। और इस कैपेसिटर को आप कैसे पहचानेंगे कि यही कैपेसिटर हमें बदलना है, तो दोस्तों यह जो कैपेसिटर है इसका पॉजिटिव वाला पॉइंट जो है तो एक डायोड लगा होता है, तो डायोड से आपका इसका पॉजिटिव पॉइंट जो है कनेक्ट होता है। बहुत सिंपल सा पहचान है। और इस कैपेसिटर को आप न्यू लगा देंगे और इसके बाद देखेंगे तो आपको जो है टीवी पर समस्या देखने को मिल रहा है तो दोस्तों वह दूर हो जाएगा। और अब मैं आपको इस टेलीविज़न को चालू करके भी आपको दिखाता हूँ कि यह जो समस्या इस टीवी पर आ रही थी तो वह दूर हुई कि नहीं।
तो दोस्तों, मैंने टेलीविज़न को ऑन कर दिया है और आप देख सकते हैं कि इस पर जो फॉल्ट हमें दिखाई दे रहा था, ऊपर से करीब दो इंच बारीक पतले पतली रिट्रेस लाइन जो है आ रही थी। तो दोस्तों, वह फॉल्ट जो है हमारा दूर हो चुका है। दोस्तों, अगर इस प्रकार का फॉल्ट आपको किसी भी टेलीविज़न पर देखने को मिलता है, चाहे टेलीविज़न का कंपनी कोई भी हो और टीवी चाहे आपका नॉर्मल हो या कि फिर अल्ट्रा स्लिम, तो दोस्तों आपको यह जो कैपेसिटर है तो आपको न्यू लगा देना है और आपका ये जो प्रॉब्लम है तो ठीक हो जाएगा। दोस्तों नमस्कार।